हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त प्रीति आपके साथ। आज हम बनाएंगे फलाहारी कच्चे केले के पापड़। आइए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ कच्चे केले लिए हैं। जितने भी आप पापड़ बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप यहाँ पर कच्चे केले ले लेंगे। कच्चे केले को पहले हमें पकाना है। इसे हम डालेंगे कुकर में। साथ ही इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। कुकर का ढक्कन लगाकर हम लगभग दो से तीन सीटी लेकर केलों को अच्छे से पका लेंगे। केले हमारे अच्छे से पक गए हैं और ठंडे भी हो गए हैं। इसके हम छिलके अलग निकाल लेते हैं। केले के हमने छिलके निकाल लिए हैं। अब हम इसे अच्छे से मैश करेंगे। या तो कोई लकड़ी का गुट्टा या मैशर या हाथ से किसी भी प्रकार से आप इसे मैश कीजिएगा। केले में गुठलियाँ बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए। अच्छे से एकदम से हम स्मूथ सा कर लेंगे। केला हमारा अच्छे से यदि पका हुआ होगा तो बहुत ही आसानी से वो मैश हो जाता है। केलों को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। अब हम इसमें कुछ बेसिक से मसाले डालेंगे। मैं इसमें डाल रही हूँ दो टेबल स्पून सफ़ेद तिल, वन एक टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर डालना ऑप्शनल है, आप पसंद नहीं करते तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल हल्की सी डालना है मिर्ची आपको, इसमें बहुत ज़्यादा तेज़ मिर्ची नहीं करना है। हल्की सी बिल्कुल मिर्ची डालने से पापड़ का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। स्वाद के हिसाब से नमक। नमक आप पापड़ में बहुत कम यूज़ करेंगे क्योंकि केले में भी खार होता है, इसलिए इसमें नमक बहुत कम डलता है। वन फोर टी स्पून इसमें डाल रही हूँ मैं काली मिर्च का पाउडर। आप यदि इसमें चाहते हैं तो बारीक मतलब काट कर हरी मिर्च डाल सकते हैं, या फिर आप अच्छे से पीस कर भी हरी मिर्च डाल सकते हैं, हरा धनिया डाल सकते हैं। मैं इसमें हरी मिर्च और हरा धनिया का यूज़ नहीं कर रही हूँ। साथ ही आप इसमें जीरे का यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर जीरा भी नहीं डाला है। यदि आप पापड़ व्रत के लिए बना रहे हैं या व्रत में खाने के लिए, तो जो आप मसाले व्रत में यूज़ करते हैं उस हिसाब से आप इसमें मसाले यूज़ करेंगे। साथ ही इसमें डाल रही हूँ मैं बिल्कुल थोड़ा सा एक चुटकी हींग। सभी मसालों को हम केले के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी आपको हमारा जो केले का मिश्रण है वो गीला गीला सा लग रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे ये थोड़ा ठंडा होता जाएगा ये और भी सूखती जाएगा, क्योंकि जो केला है वो बहुत जल्दी से ड्राई होने लगता है। आज हम जो केले के पापड़ बना रहे हैं वो बेल कर बनाएंगे। इसकी हम मतलब खींची लई तैयार नहीं कर रहे हैं। मैंने केले के पापड़ आपके साथ में जो चम्मच डालते हैं लई वाले, वैसे भी आपके साथ शेयर किए हैं, जिसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। आज हम बनाएंगे केले के पापड़ बेल के। तो हमने मसालों को अच्छे से केले में मिक्स कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक साफ साफ प्लास्टिक लिया है। प्लास्टिक पर हम पहले अच्छे से तेल लगा लेंगे। केले के मिश्रण की हमने एक लोई ली है। लोई को हम प्लास्टिक के ऊपर रखेंगे और प्लास्टिक को इस तरीके से हम पलट देंगे। आप इस पापड़ को या तो बेल लीजिए बेलन से, या फिर आप इस तरीके से कोई वज़न रखिएगा तो उससे भी हमारा पापड़ बहुत ही अच्छे से चपटा हो जाता है। चपटा करने के बाद यदि आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ मोटा लग रहा है पापड़, तो आप हल्का हल्का सा उस पर बेलन भी चला दीजिए।
पापड़ मोटा पतला आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। हल्के से पापड़ थोड़े से मोटे ही बनाइएगा, एकदम पतले यदि पापड़ हम बनाते हैं तो चिपकने का डर रहता है प्लास्टिक पर सूखने में, और साथ ही जब हम तलते हैं तो बहुत जल्दी से वो लाल भी हो जाता है। अब मैंने यहाँ पर एक प्लास्टिक लिया जिस पर हम पापड़ को सुखाएंगे, उस पर भी हम थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं। जो पापड़ हमने बेल के रखा था उसे हम प्लास्टिक पर इस तरीके से निकाल देंगे। तो इस तरीके से आप और भी पापड़ बनाकर तैयार कर लेंगे। दोस्तों, मेरी आपसे एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। एक प्यारी सी कमेंट देकर आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। इस तरीके से हम सारे पापड़ बना लेंगे और उसे हम अच्छे से धूप में सुखा लेंगे। यदि आपके बहुत अच्छे से तेज़ धूप आती है तो ये एक से डेढ़ दिन में बहुत ही जल्दी पापड़ सूख जाते हैं, क्योंकि इसमें हमने पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। एकदम ड्राई ड्राई सा मिश्रण हमारा तो बहुत जल्दी सूख जाता है ये। यदि आपको लगे कि पापड़ बनाते बनाते आपका मिश्रण एकदम बहुत ज़्यादा ड्राई हो गया है तो आप इसमें हल्के से पानी की छींटे लगाकर उसे अच्छे से गूँथ लीजिए, फिर पापड़ बनाइए, फटाफट पापड़ आपके बन जाएंगे। देखिए हमारे कच्चे केले के पापड़ बहुत ही अच्छे से सूख गए। मैं आपको इसे तल के दिखाती हूँ। पापड़ को तलने के लिए गैस पर एक कढ़ाई में तेल गरम किया है, इसमें हम पापड़ डालेंगे और इस तरीके से हम चिमटे से पापड़ को तलेंगे। तो देखा आपने कच्चे केले के फलाहारी पापड़ बनाना कितना आसान है, आप कभी भी बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। इस तरीके से आप भी बनाइएगा। वीडियो पसंद आए तो शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you.